नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं आज से जस्ट सात माह बाद आयोजित होने वाली SSC GD भर्ती 2025 के बारे में, जो जनवरी 2025 में एग्ज़ाम होने वाला है। इसका शेड्यूल आ चुका है, तो क्यों ना इस भर्ती के बारे में जो आपके दिमाग में सवाल चल रहे हैं उसका आंसर दिया जाए। पहली बात तो संभावित पद कितने हो सकते हैं, तो एक्सपेक्टेड वैकेंसीज के बारे में बात करेंगे। और सेकंड चीज़, इस भर्ती की तैयारी करने के लिए मैं मानता हूँ छः से सात माह अच्छा समय होता है। यदि आप कंसिस्टेंसी के साथ तैयारी करते हो तो आपका ज़रूर सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन उससे पहले आपको पता होना चाहिए क्या आप इसके लिए एलिजिबल हो, आपकी जन्म किन डेट और वर्ष के मध्य होना चाहिए जो कैंडिडेट यहाँ से तैयारी कर सकते हैं। तो आपका जन्म किसके मध्य है, कौन से वर्ष और दिन माह के मध्य है, वो सभी कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे। Age limit की बात करने वाले हैं, साथ ही साथ तुलना करेंगे। इससे पहले SSC GD की चार भर्तियां ऑनलाइन एग्जाम हो चुके हैं। 2018 का पहला सीबीटी एग्जाम, उसके बाद 2021, 22, 24, इनसे तुलना करेंगे वैकेंसीज के मामले में, डेट ऑफ बर्थ के मामले में, और ये भी देखेंगे कि ये भर्ती लगभग कितने साल में कंप्लीट हो जाती है SSC GD की। जैसे कि 2024 का अभी रिजल्ट है, जल्दी आने वाला है, तो ये तुलना करने से पता चलेगा वैकेंसीज वगैरह में एक्चुअल में आपके लिए कितनी वैकेंसीज यहाँ पर रहती है, क्योंकि आपको पता है SSC GD स्टेट वाइज होती है, आप जिस स्टेट से हो वहीं से आप अपना फॉर्म फिल कर पाते हो। तो कहने को तो भर्ती बीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार आ जाए, लेकिन आपके स्टेट में लगभग कितनी वैकेंसीज रहती हैं वो चीज़ भी आपकी क्लियर होनी चाहिए। अब शुरू करते हैं इस भर्ती के बारे में। अभी लेटेस्ट एसएससी के कैलेंडर के अकॉर्डिंग आपके जो फॉर्म है वो 27 अगस्त 2024 को स्टार्ट हो जाएंगे और 27 सितंबर 2024 तक फॉर्म भरने की अंतिम तिथि है। और अभी मंथ ऑफ एग्जाम में अपडेट हुआ है। पहले जो मंथ ऑफ एग्जाम था वो दिसंबर से जनवरी दो हज़ार चौबीस पच्चीस था, अभी यहाँ पर जनवरी फरवरी 2025 एक माह अतिरिक्त आपको मिला है। अब बार बार आप SSC GD एग्ज़ाम को टारगेट कर रहे हो, लेकिन कहीं ना कहीं एग्ज़ाम में आप विफल हो जाते हो। इसके पीछे कारण क्या है कि आप प्रैक्टिस नहीं करते हो, क्योंकि SSC GD में टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा भूमिका अदा करता है। प्रैक्टिस के लिए अभी यदि आप वीडियो देख रहे हो तो मैं लक्की मानता हूँ, क्योंकि ये बेहतरीन डील है प्रैक्टिस के लिए अब तक की टेक्स्ट बुक के इतिहास की Pass Pro पर। इसमें आपको क्या मिलेगा, लोवेस्ट प्राइस में एक साल की वैलिडिटी में टेक्स्ट बुक Pass Pro मिल जाएगा, जिसमें SSC GD की जितनी भी भर्ती हुई है 2018, 21, 22, 24 है, चार साल की भर्तियों के ऑनलाइन एग्जाम्स के पेपर आपको मिलेंगे। वो पेपर आप अटेम्प्ट करके एग्जाम देने जाएंगे तो आपका जो कॉन्फिडेंस रहेगा और टाइम मैनेजमेंट को टेकल करने का, पेपर हैंडल और अटेम्प्ट करने का जो एक्सपीरियंस रहेगा ना, उससे आप हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन पाओगे। जितने अच्छे ढंग से आपने प्रैक्टिस कर ली, प्लस सिलेबस कवर किया और रिवीजन किया, तो आपका कोई चैन है वो रोक नहीं सकता है। तो अभी टीटीजी के कूपन कोड के तहत बेहतरीन डील चल रही है, यानी वैसे टेक्स्ट बुक Pass Pro की प्राइस चार सौ निन्यानवे रुपये के आसपास, अभी इसके हाफ प्राइस में टीटीजी के कूपन कोड यूज़ कर लेना। अब बहुत से कैंडिडेट न्यू, उनको पता नहीं है टेक्स्ट बुक Pass Pro में क्या फीचर है, ये अपनी तैयारी में कैसे भूमिका अदा करता है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक डेमो वीडियो की लिंक है, वहाँ पर ये आपको मिल जाएगा किस टाइप से आपको Pass Pro ज्वाइन करना है।
कैसे पेपर अटेम्प्ट करना है, मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करना है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डेमो वीडियो चेकआउट कर सकते हैं। और ध्यान देना, कूपन कोड TTGK यूज़ करना न भूलें जब भी आप 31 मई से पहले पहले ये Pass Pro ज्वाइन करते हो, क्योंकि लिमिटेड टाइम के लिए लोवेस्ट प्राइस का भी ऑफर चल रहा है। अब देखो ये चीज़ क्लियर हो गई है कि आपका एग्ज़ाम है पहले जो दिसंबर में होना था, अभी वो जनवरी 2025 में स्टार्ट होगा। ये जो एसएससी की नई वेबसाइट है ना, उस पर आपको ये कैलेंडर मिल जाएगा, पीडीएफ नहीं, वेबसाइट पर डायरेक्ट होम पेज पर दे रखा है। फॉर्म भरने की तिथि आपको पता वही है, 27 अगस्त से आपके शुरू हो रहे हैं, 27 सितंबर 2024 तक आप आवेदन कर पाएंगे। नेक्स्ट चीज़ पॉइंट बात करते हैं, एज काउंट कब से की जाएगी। यहाँ पर चार भर्तियों की मैं तुलना करूँ SSC GD की, जैसे कि आप देख सकते हो, आपको पता होना चाहिए, एक तो यूआर और EWS में आपको कोई भी आयु में छूट नहीं मिलती है, वही आपके 18 से 23 वर्ष की उम्र है तो आप यहाँ पर आवेदन कर पाते हो। आपको बताऊंगा कौन से डेट ऑफ बर्थ के मध्य और आपका जन्म के लिए लोअर age limit और अपर age limit क्या होनी चाहिए, वो बात करेंगे। इससे पहले थोड़ा तुलनात्मक रूप से देखते हैं। SSC GD 2018 के आपके फॉर्म शुरू हुए थे जुलाई 2018 में और इसकी आयु की गणना हुई थी 18 से 23 वर्ष, वो 1 अगस्त 2018 को, यानी इसी साल, और अगस्त लास्ट डेट थी और 1 अगस्त से ये आयु की गणना कर रही थी। SSC GD 2021 में भी ये सेम क्राइटेरिया, फॉर्म लगभग वही जुलाई अगस्त में रहा और आयु की गणना 1 अगस्त 2021 से हुई। लेकिन बात करते हैं SSC GD 2022 और 2024 की। 2022 में आपके फॉर्म थोड़े लेट आए, अक्टूबर 2022 में आए और नवंबर 2022, 27 अक्टूबर से 30 नवंबर 2022 तक भरे गए। अब यहाँ पर 1 अगस्त को आपकी आयु की गणना नहीं हुई है, नेक्स्ट वर्ष की 1 जनवरी को आयु की गणना हुई है। 2022 को फॉर्म चल रहे थे, 1 जनवरी 2023 से आपकी आयु की गणना की जा रही है। इससे जिनकी आयु ज़्यादा है उनको दिक्कत होती है ओवरेज होने में, जब आयु की गणना है फॉर्म भरने की डेट से अग्रिम तिथियों से की जाती है। तो यहाँ पर 1 जनवरी 2023 में, और ये भी नहीं आपको पता होना चाहिए, कोविड के दौरान 2022 की SSC GD भर्ती में आपको 3 साल की सभी कैटेगरी में छूट दी गई थी। इवन जनरल और EWS में भी 3 साल की छूट और SC/ST में जो 5 वर्ष की होती है ना, उसके अतिरिक्त आपको 3 साल की छूट थी, यानी एक तरीके से SC/ST में 8 साल की थी, OBC की 6 साल की छूट थी। ये केवल 2022 की भर्ती हेतु था। अब 2024 की SSC GD की भर्ती आई, उसमें भी फॉर्म आपके अक्टूबर की बजाय नवंबर से स्टार्ट हुए, दिसंबर तक चले और आयु की गणना नेक्स्ट आने वाले 1 जनवरी 2024 से की गई। तो 22-24 में थोड़ा पैटर्न बदला है आयु की गणना करने का। आयु की गणना 1 जनवरी नेक्स्ट ईयर से हो रही है यदि फॉर्म आपके अगस्त के बाद आ रहे हैं। तो 25 में भी आपके फॉर्म हैं वो 27 अगस्त 2024 से 27 सितंबर 2024 तक आ रहे हैं, तो SSC GD 2025 में भी आयु की गणना 1 जनवरी 2025 से की जाएगी। 2025 की गणना नेक्स्ट फॉर्म 24 है तो 2025 से आयु की गणना होगी। यानी आयु सीमा यहाँ पर जो 18 से 23 वर्ष आप काउंट कर रहे हो ना, वो आपको 1 जनवरी 2025 लिखकर अपनी आयु 18 से 23 की मध्य होनी चाहिए। किन कैंडिडेट के लिए? यूआर और EWS वाले कैंडिडेट है। यानी यूआर और EWS की बात करें तो आपका जन्म 2 जनवरी 2002 से पहले नहीं होना चाहिए। 2 जनवरी 2002 है तो कोई दिक्कत नहीं है, जैसे 1 जनवरी 2002 है, 1 जनवरी 2001 है, वो आपका काउंट नहीं होगा। यदि यूआर और EWS है तो आप एलिजिबल नहीं है, यदि आपका 2 जनवरी 2002 से पहले का जन्म। अपर age limit सभी के लिए सेम 1 जनवरी 2007, क्योंकि 18 वर्ष यानी आपका जन्म 1 जनवरी 2007 के बाद है वो नहीं होना चाहिए। 18 वर्ष से कम आयु आपके 1 जनवरी 2025 तक नहीं होनी चाहिए। इसमें कोई दिक्कत नहीं रहती, दिक्कत रहती है इसमें। तो U R E W S के लिए ये है। अब आप कहेंगे OBC के लिए, तो OBC के लिए आपको पता है 3 साल की छूट रहती है, तो इससे 3 साल कम कर दो तो OBC के लिए ये डेट ऑफ बर्थ रहेगी आपके 2/1/1999 से पहले आपका जन्म नहीं होना चाहिए, और 1 जनवरी 2007 के बाद ये आपका कोई दिक्कत नहीं है, इससे पहले का नहीं होना चाहिए। SC/ST की बात करें, आपका जन्म 2 जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे से पहले नहीं होना चाहिए। इससे पहले मतलब 2 जनवरी को है तो कोई दिक्कत नहीं है, 2 जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे से पहले 1 जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे है तो दिक्कत हो जाएगी। तो यहाँ पर 5 वर्ष की छूट दी तो उन्नीस सौ सत्तानवे दो जनवरी से पहले का नहीं, 1 जनवरी 2007 के बाद नहीं होना चाहिए। ये तो आपका आयु में छूट आपको पता है SC/ST के लिए 5 वर्ष की है, OBC के लिए 3 वर्ष की है, एक्स सर्विसमैन के लिए भी 3 वर्ष वाला है। और आपकी जो योग्यता है वो 10th पास है, 1 जनवरी 2025 से 10th पास है, पास आउट हो चुके हो तो 10th पास वाले लगभग यहाँ पर आ जाएंगे। 18 वर्ष करेंगे तो 10th पास तो हो ही जाएंगे, 15-16 वर्ष में हो जाते हैं। अब एग्ज़ाम सर्विस प्रोवाइडर एजेंसी और कंटेंट ऑथराइजिंग एजेंसी कौन सी हो सकती है, यानी सवाल बनाने वाली कंपनी और एग्ज़ाम जो पूरा कंडक्ट करवाएगी, सेंटर वगैरह अरेंज करना, आपके पेपर, आप कंप्यूटर लैब वगैरह में पेपर को सिस्टम में शो कराना, आंसर की वगैरह है वो निकालना, आपका आंसर की से आपका पूरा पेपर चेक करना, रिजल्ट निकालना, वो सारा काम सर्विस प्रोवाइडर एजेंसी का रहता है। तो सर्विस प्रोवाइडर हेतु जो अभी टेंडर निकला है एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने के लिए या क्वेश्चन बैंक बनाने के लिए, साइट पर चेक किया तो अभी भी यहाँ पर टेक्निकल बिड के बाद फाइनेंशियल बिड के रिगार्डिंग कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। टेक्निकल बिड में जो ये क्वेश्चन बनाने वाली एजेंसी है इसे तो आप देखेंगे तो लगभग जो पास की है उसमें आपके सी एंड के मैनेजमेंट लिमिटेड हैं। उसके बाद यहाँ पर सवाल बनाने के लिए इंटीग्रेटेड लर्निंग सॉल्यूशन है। नेक्स्ट यहाँ पर Meta I technology private limited, ये 3 कंपनी हैं वो सेलेक्ट हुई है।
इसी प्रकार एग्ज़ाम वगैरह सेंटर अरेंज करना, आंसर की वगैरह है वो चेक करना, आपका एडमिट कार्ड निकालना, ये सारे काम हैं वो exam conducting agency service provider के माध्यम से, जिसमें टीसीएस का आप देख सकते हो 20 में से 18 स्कोर लेके आई है। एडुकोटी यानी सत्तर फीसदी प्लस स्कोर होना चाहिए, तो ये तीन कंपनी ही सत्तर फीसदी लेके आई है। इन्हीं में से कोई आपका सर्विस प्रोवाइडर रहेगा। अलग अलग यहाँ पर क्राइटेरिया में पेपर में इनका स्कोर देखेंगे तो टीसीएस यहाँ पर सबसे ऊपर है। इसी प्रकार यहाँ पर जब क्वेश्चन बैंक बनाने वाली कंपनीज़ का स्कोर देखेंगे तो उसमें मेटा एआई सबसे ऊपर है, बानवे स्कोर हासिल किया है, और वी बॉक्स ने सत्तासी, सी एंड के ने अठहत्तर है। तो ये तीन कंपनी जो क्वेश्चन बैंक बनाने के लिए सेलेक्ट हुई हैं। आगे फाइनेंशियल बिड के बाद स्थिति अभी तक क्लियर नहीं है। तो अब की बार यहाँ पर एग्जाम सर्विस प्रोवाइडर कहें वो एक तरीके से वो तो लगभग टीसीएस ही रहने वाला, पूरा हैंडल करना सर्वर वगैरह, लेकिन जो क्वेश्चन बैंक बनाने वाली एजेंसीज हैं वो चेंज हो रही है। तो आपको थोड़ा बहुत इधर उधर सवाल में कुछ ऊपर नीचे मिल सकता है, ज़्यादा परिवर्तन नहीं आता क्योंकि घुमा फिरा के इतने साल हो गए हैं। सवाल उन्हीं में से आने हैं जो स्टेटिक जीके हैं, जो आप पढ़ते हो टिपिकल क्वेश्चन उन्हीं में से बनते हैं। अब संभावित पद की बात करें तो अभी तक ऐसा कहीं से भी आपको पता नहीं चलेगा, चाहे आरटीआई रिप्लाई में भी अभी तक किसी का जवाब नहीं आया है। और जो आप साइट वगैरह पर देखते हो सब कुछ फेक है, तुक्के पर अनुमान पर आधारित चीज़ें रहती हैं। पिछली बार भी न्यूज़ में आया था कि अट्ठासी हज़ार वैकेंसीज हो गई SSC GD में 2024 के, लेकिन निकली कितनी, छब्बीस हज़ार के आसपास। तो ये अभी 27 अगस्त को कहने को तो नोटिफिकेशन के समय पता चलेगा, लेकिन अनुमानित एक संभावित जो अनुमान लगता है प्रीवियस वैकेंसीज के अकॉर्डिंग, ट्रेंड के अकॉर्डिंग, वो आपको मोटे मोटे स्तर पर मैं आप क्लियर कर देता हूँ। पहली बात तो ये है, थोड़ा आपको बता दूँ SSC GD का अब तक का क्या रिकॉर्ड रहा है। आप देखेंगे एग्जाम पैटर्न वगैरह तो आपको पता ही है। 2018 में Total post थी चौवन हज़ार नौ सौ तिरपन, जिसका एग्ज़ाम हुआ था फरवरी मार्च 2019 में, और ये भर्ती 2019 में एक तरीके से आई और 2021 तक इनका फाइनल रिजल्ट आया था। SSC GD 2021 की बात करें पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर पोस्ट थी, यानी 2018 से आधी हो गई। उसमें पचपन हज़ार के आसपास, यहाँ पर पच्चीस हज़ार के आसपास। 2021 में एग्ज़ाम हुआ नवंबर दिसंबर 2021 में, और ये भर्ती लगभग कंप्लीट आप देखेंगे पीईटी के बाद फाइनल आपका रिजल्ट निकला था इसका 2022 में, यानी एग्ज़ाम के जस्ट एक साल बाद फाइनल रिजल्ट आ गया था 2021 वाली। 2022 की बात करें जनवरी फरवरी 2023 में एग्ज़ाम होता है। वैकेंसीज फिर यहाँ पर 2018 में थी पचपन हज़ार, दो हज़ार बाईस इक्कीस में आई आपके पच्चीस हज़ार, और फिर 22 में आ गई पचास हज़ार। और यहाँ पर एग्ज़ाम हुआ था जनवरी फरवरी 2023 में, 22 को, लेकिन एग्ज़ाम 23 को हुआ, और फाइनल यहाँ पर आप एग्ज़ाम देखेंगे तो वो आ गया था अगस्त 2023 में। बहुत तेज़ी से यहाँ पर 23 वाली भर्ती है वो कंप्लीट हुई थी आपकी। उसके जस्ट बाद 2024 की वैकेंसीज अनाउंस हो गई। 2024 में अभी तक फिलहाल छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस पद हैं, स्टेट वाइज पद हैं वो भी आ चुके हैं।
और नेक्स्ट 2025 की भर्ती की घोषणा भी है, तो शायद ही इनके पद बढ़े। इनका रिजल्ट का जो कैंडिडेट इंतजार कर रहे हैं, यानी एग्जाम इनका मार्च 2024 को हो गया है। अभी 29 मई को वीडियो बन रहा, तो दो महीने बाद कहीं अभी रिजल्ट अभी भी 10-15 दिन हो सकता है लेट आए। फिलहाल सी बी टी वन का रिजल्ट है, आंसर की आपके अप्रैल 2024 को आ गई। लेकिन वैकेंसीज़ के ट्रेंड की बात करें तो 2024 में हुआ छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस। इससे पहले आपने देखा 2000 जो 22 वाली थी इसमें दुगने थे पचास हज़ार, इक्कीस में थी तो पच्चीस हज़ार और अट्ठारह में थी तो लगभग पचपन हज़ार। तो यहाँ से आप क्या देख पा रहे हो, 2018, 2021, नेक्स्ट 2022, 2024, 18 में पचपन हज़ार, इक्कीस में वही आपके लगभग पच्चीस हज़ार और बाईस में बाईस में वही फिर पचास हज़ार और चौबीस में वो छब्बीस हज़ार। तो पहले ज़्यादा, दूसरे नेक्स्ट वैकेंसीज में कम, बाईस में ज़्यादा, चौबीस में कम। इस ट्रेंड के अकॉर्डिंग आपको लगना चाहिए कि दो हज़ार जो पच्चीस में आ रही है उसमें वैकेंसीज वही पचास हज़ार के आसपास होनी चाहिए। ये ट्रेंड के अकॉर्डिंग लग रहा है, लेकिन ऐसा होना है अब की बार थोड़ा संभव नहीं लग रहा, क्योंकि वैकेंसी बहुत तेज़ी से यहाँ पर कंप्लीट हो रही है। तो लगभग 2025 की अपन बात करेंगे तो इससे ज़्यादा ही वैकेंसीज आने की संभावना है। 25 से तीस हज़ार के मध्य आपको वैकेंसीज देखने को मिल सकती है, ऐसा अनुमान है। अब आप कहेंगे ये कहने को तो आपको ज़्यादा वैकेंसीज लगती है, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार, लेकिन एक्चुअल में ये पोस्टें आपके लिए है ही नहीं। जैसे मैं आपको एक तुलनात्मक रूप से बताऊं, 2022 में ये वैकेंसीज SSC GD में लास्ट में पचास हज़ार एक सौ सत्तासी पोस्ट हो गई थी और इसमें भी आप अलग अलग फोर्सेज वाइज यहाँ पर वैकेंसीज देखेंगे, लेकिन आप केवल एक ही अपने स्टेट से आवेदन करते हो और उस स्टेट में जब आप वैकेंसीज देखते हो ना, वो ही दो तीन चार हज़ार के आसपास आपको वैकेंसीज देखने को मिलती है। बड़ी टेबल है, मेल फीमेल दोनों की है। जैसे कि यहाँ पर ये जनरल डिस्ट्रिक्ट की बात करें, यहाँ पर एक्सक्लूड है, नेक्स्ट नक्सल और बॉर्डर गार्डिंग डिस्ट्रिक्ट नहीं है। जनरल डिस्ट्रिक्ट में मान लेते हैं कि आप उत्तर प्रदेश से हैं, राजस्थान से हैं, मध्य प्रदेश से हैं, बिहार से हैं, तो उत्तर प्रदेश में जब पचास हज़ार वैकेंसीज थी ना जनरल डिस्ट्रिक्ट की, उस समय उत्तर प्रदेश में वैकेंसीज आपके थी पैंतीस सौ तिहत्तर वैकेंसीज थी, मेल कैंडिडेट की पैंतीस सौ तिहत्तर वैकेंसीज थी। अब ये फाइनल नहीं थी, आपको और बता दूं उत्तर प्रदेश में नक्सल तो नहीं, बॉर्डर गार्डिंग डिस्ट्रिक्ट आपको देखने को मिलेंगे। उत्तर प्रदेश में यहाँ पर 643 ये हो गई, तो 4000 प्लस के आसपास लगभग वैकेंसीज थी जब 50,000 के आसपास वैकेंसीज आई थी। यही वैकेंसीज आप 2024 की देखेंगे जब 26,000 पोस्टों के आसपास वैकेंसीज आई। अब 2024 में उत्तर प्रदेश की यहाँ पर देखें तो आपको लगभग सीट मिलेगी 1735 सीट मिलेगी विदाउट बॉर्डर और नक्सल डिस्ट्रिक्ट। उत्तर प्रदेश में आपके कोई नक्सल डिस्ट्रिक्ट नहीं है। बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट की बात करेंगे तो फिर वही उत्तर प्रदेश में बिल्कुल बॉर्डर गार्डिंग है।
तो यहाँ पर चार सौ पचास, तो वो ही साढ़े इक्कीस सौ के आसपास वैकेंसीज रह जाती है, हाफ हो गई जस्ट है। तो यदि वैकेंसी ज़्यादा आती है पचास हज़ार के आसपास तो उत्तर प्रदेश में चार हज़ार के आसपास, कम आती है पच्चीस हज़ार के आसपास तो वही दो हज़ार के आसपास फाइनल वैकेंसी देखने को मिलेगी। और नंबर ऑफ कैंडिडेट बहुत ज़्यादा फॉर्म आते हैं, लगभग ओवरऑल इंडिया में तीस लाख प्लस आवेदन आते हैं। अभी 2024 में आप अदर स्टेट के भी यहाँ पर तुलनात्मक रूप से देख सकते हो। राजस्थान की बात करें तो मात्र बिना बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट के पाँच सौ चौरानवे वैकेंसीज हैं, तो हज़ार वैकेंसीज के अंदर राजस्थान में वैकेंसी जब 2024 की देखी गई तो सभी स्टेट का यही हाल है, हज़ार से 2000 हैं। और जो हिंदी भाषी वाले स्टेट हैं तो कहने को तो पचास हज़ार छब्बीस हज़ार वैकेंसीज, लेकिन एक्चुअल में जब फाइट होती है ना आपकी उस स्टेट से वो बहुत कम होती है। जैसे आप देखेंगे 2024 में ये कंडीशन है, सीआरपीएफ में वैकेंसीज मात्र तीन हज़ार तीन सौ सैंतीस, और इससे पहले आप सीआरपीएफ की देखेंगे तो ये वैकेंसीज थी ग्यारह हज़ार जब पचास हज़ार आई। तो यहाँ पर आपकी बार सीआरपीएफ में अच्छी खासी वैकेंसीज आ सकती है। बीएसएफ की जब पचास हज़ार थी तो इक्कीस हज़ार वैकेंसीज थी, अब की बार बीएसएफ की छः हज़ार थी। नंबर ऑफ वैकेंसीज आप हुई है, लेकिन ये तो तीन एक तिहाई से भी ज़्यादा हो गई नीचे, तो बीएसएफ में भी बढ़ी हुई देख सकती है आपको। सीआरपीएफ देखेंगे अब की बार तैंतीस सौ सैंतीस है और पिछली बार सबसे सीआरपीएफ की ग्यारह सौ ग्यारह हज़ार एक सौ उनहत्तर थी। तो यहाँ पर कुछ फोर्स में वैकेंसीज बढ़ने की संभावना के चलते तीस हज़ार के आसपास वैकेंसीज देखने को मिल सकती हैं। अभी भी फिक्स नहीं है, वही पच्चीस से तीस के के मध्य आपको अपने स्टेट में लगभग आपको वही हज़ार से दो हज़ार के मध्य पद देखने को मिलेंगे। और आप कुछ नंबर से रह रहे हो तो आपको प्रैक्टिस की कमी है, कैलकुलेशन आपको तेज़ करनी होगी, ज़्यादा से ज़्यादा आपको मॉक टेस्ट वगैरह लगाने पड़ेंगे तभी काम बनेगा। और बाकी आप सबको पता है इसमें आपका चार सब्जेक्ट हैं, इसका डिटेल में एक वीडियो बनाएंगे क्या स्ट्रेटजी आपको फॉलो कर, फॉलो करनी चाहिए 2025 में SSC GD हेतु। जैसे कि रीजनिंग बीस सवाल चालीस मार्क्स की, अब सवाल तो यहाँ पर अस्सी लेकिन समय साठ मिनट। ये जिसने पेपर अटेम्प्ट कर दिया ना इन साठ मिनट में अस्सी सवाल देख लिए अच्छे ढंग से, जो आते हुए सवाल कर दिए तो उनका काम बन जाता है कैंडिडेट का। जीके में भी बीस क्वेश्चंस, मैथ में भी बीस क्वेश्चंस, इंग्लिश या हिंदी दोनों में से एक करने, मैक्सिमम कैंडिडेट हिंदी करते तो इनके भी बीस क्वेश्चंस ईजी है। मेन समस्या यहाँ पर कैंडिडेट को आती है, एक तो टाइम मैनेजमेंट की, दूसरी जीके की आती है। अब टाइम मैनेजमेंट की समस्या तो आपका हल हो जाता है प्रैक्टिस से, जितनी अब से सात महीने हैं बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करो, प्रीवियस ईयर के पेपर से प्रैक्टिस करो। मैं कहता हूँ टाइम मैनेजमेंट की समस्या आपकी क्लियर हो जाएगी। पेपर से भी ऐसे प्रैक्टिस करनी है, बार बार जो गलतियाँ कर रहे हो, एक सवाल में ज़्यादा टाइम ले रहे हो ना, उनको नोट करो, दोबारा उस टॉपिक से इस प्रकार उस सेम टाइप के सवाल से आपका ज़्यादा टाइम कंज्यूम नहीं होना चाहिए। इस प्रकार से आप बेहतर ढंग से एनालिसिस करते हुए तैयारी करेंगे, नोट करते हुए गलतियों को आप सुधारते हुए एक नोटबुक में एंट्री करते हुए तैयारी करेंगे, दोबारा वो रिपीट गलती नहीं करेंगे तो आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। और जीके का स्टेट का अलग वीडियो है, बाकी यहाँ पर सारा कुछ खेल प्रैक्टिस का है।
नेगेटिव मार्किंग है SSC GD 2024 के नोटिफिकेशन में कोई बदलाव नहीं किया गया। 0.25 मार्क्स आपके कटेंगे, एक सही सवाल पर दो मार्क्स मिलते हैं और 0.25 कटते हैं, यानी एक बटा आठ यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग बहुत कम है। सभी सवाल आप अटेम्प्ट करते हो तो सवाल अटेम्प्ट करते हो इसका मतलब पेपर अटेम्प्ट करना अनिवार्य है। अस्सी के अस्सी सवाल आपको देखने अनिवार्य हैं। पहले वो सवाल करो, बिल्कुल ईजी सवाल है, आ रहे हैं आप तीस से चालीस सेकेंड में कर रहे हो, उनको आपको पहले देखना चाहिए और जो लेंथी सवाल है उसको बाद में लो, सेकेंड राउंड में करो। इस टाइप से आप टॉपर वाले स्ट्रेटजी फॉलो करेंगे तो काम बनेगा। और बाकी आपको पता है एग्ज़ाम के बाद आठ गुना अभ्यर्थी हैं वो फिजिकल के लिए जाते हैं। फिजिकल फिजिकल में आपकी रेस होती है मेल कैंडिडेट के लिए पाँच किलोमीटर चौबीस मिनट, फीमेल के लिए सोलह सौ मीटर की रेस साढ़े आठ मिनट में। और उसके बाद यहाँ पर जो लद्दाख के कैंडिडेट हैं सोलह सौ मीटर की सात मिनट में मेल कैंडिडेट, फीमेल की आठ सौ मीटर की पाँच मिनट में। इसके अतिरिक्त आपकी मेल कैंडिडेट की हाइट एक सौ सत्तर सेंटीमीटर, फीमेल की एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। और यहाँ पर हाइट में कुछ रिलैक्सन भी है, विशेषकर यहाँ पर फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो उनको एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट है। बाकी यहाँ पर सभी कैटेगरी की आप एससी की एसटी की देखेंगे उनकी हाइट बहुत कम मांगी गई है। मेल कैंडिडेट और फीमेल दोनों के केस में मेल की एक सौ बासठ, फीमेल की एक सौ पचास है। फिर नॉर्थ ईस्ट स्टेट की और कम हो गई मेल फीमेल की। उसके बाद मेल कैंडिडेट का चेस्ट यहाँ पर एन अनएक्सपेंड अस्सी सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर फुलाव के साथ पिचासी सेंटीमीटर होना चाहिए। ये केवल मेल कैंडिडेट के लिए रहता है। बाकी एसटी के लिए चेस्ट में और रिलैक्सन मिला है, छिहत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए मिनिमम। तो ये पूरा वीडियो था मोटे मोटे तौर पर। आप पहली बार तैयारी कर रहे हो या फिर बार बार तैयारी करने के बावजूद विफल हो रहे हो, उसका कारण है टाइम मैनेज बेहतर ढंग से नहीं कर पाते, पूरा पेपर ही आप अटैम्प्ट नहीं कर पाते हो, इतनी कम नेगेटिव मार्किंग होती है। तो पूरा पेपर अटैम्प्ट करने के लिए अब तक के जो जितने भी चार बार सीबीटी एग्जाम हो चुके हैं तो हंड्रेड प्लस मॉक टेस्ट है छः सात महीने में ये आप मॉक टेस्ट लगाओ। प्रत्येक मॉक टेस्ट लगाने के बाद देखो कहाँ कहाँ आप गलती कर रहे हो और ऐसे सवाल जो बहुत ज़्यादा ज़्यादा टाइम ले रहा है उनको नोट करो, वो दोबारा आपका उतना टाइम कंज्यूम न करें। स्मार्ट तरीके से प्रीवियस ईयर पेपर आधारित आप यहाँ से प्रैक्टिस करते हुए तैयारी करेंगे, ज़रूर सिलेक्शन होगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कैसे आपको टेक्स्ट बुक Pass Pro ज्वाइन करना है TTGK के कूपन कोड से, क्योंकि लोएस्ट प्राइस की अभी डील चल रही है। मिलते हैं नए वीडियो में, बाय बाय।